आपने कभी इंटरनेट पर, यूट्यूब पर वो videos देखी हैं जिसमें मतलब आपको परेशान किया जाता है और जब आप परेशान हो जाते हो तो फिर बोला जाता है कि वो देखिए कैमरा लगा हुआ था, आपके साथ प्रैंक चल रहा है। कुछ उसी तरह का प्रैंक अब GST Officer करेंगे GST टैक्स पेयर के साथ। जी हाँ, GST Officer अब आएंगे ग्राहक बनकर आपके पास। आपको लगेगा कोई कॉमन ग्राहक आया है आपके पास, वो आपसे चीज़ें मांगेगा, आपको पैसा देगा, परचेज करेगा, आपसे बिल मांगेगा और जब आप उसको बिल दे रहे होगे तो वो कहेगा वो देखिए कैमरा लगा हुआ है, देख के हाथ हिलाइए, आपके साथ प्रैंक चल रहा था, मैं ग्राहक नहीं हूं, मैं हूं GST Officer. जी हाँ फ्रेंड्स, कुछ ऐसा ही होने वाला है। अब इसको हम लोग कहें, मतलब GST के लैंग्वेज में इसको कहते हैं टेस्ट परचेज। और अब टैक्स चोरी को रोकने के लिए जैसे रोज नए नए कदम उठाए जा रहे हैं, उसी में से अब एक ये भी चीज ऐड कर लीजिए और सावधान हो जाइए। अगर आप किसी भी तरीके का हेर फेर या GST की चोरी कर रहे हैं तो फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है, because जो आपको ग्राहक लग रहा है हो सकता है वो ग्राहक ना होकर, कस्टमर ना होकर GST Officer हो। अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर ये डिसाइड कैसे होगा, मतलब कैसे सेलेक्ट किए जाएंगे वो टैक्स पेयर। तो देखिए, बहुत से ऐसे टैक्स पेयर होते हैं जिनकी सेल तो बहुत ज्यादा होती है, 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख एवरी मंथ, लेकिन वो कैश में कोई भी GST पे नहीं करते हैं। पूरा पूरा GST आईटीसी से सेट ऑफ, GST की लायबिलिटी आ रही है 2 लाख, पूरा आईटीसी से सेट ऑफ, पूरा साल भर गुजर जाता है, वो लोग कैश में एक रुपया नहीं पे करते हैं, पूरा आईटीसी से एडजस्ट कर देते हैं। यहां पर ये डाउट का केस है कि it, it can, it, it can not be possible कि आप हाई वॉल्यूम ऑफ टर्नओवर कर रहे हैं और आपको GST पे ही नहीं कर रहे हैं, पूरा पूरा आपका आईटीसी से सेट, सेट ऑफ हो जा रहा है। तो ऐसे केसेस में GST Officer कस्टमर बन के आ सकते हैं। दूसरा, कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनकी थ्रेशोल्ड लिमिट तो क्रॉस हो चुकी है, बट वो GST रजिस्ट्रेशन नहीं लेते हैं, आराम से काम कर रहे हैं, बैठे हुए हैं, बड़ा सा शोरूम खोल के बैठे हुए हैं, सेल भी खूब हो रही है, लेकिन कोई GST रजिस्ट्रेशन उनके पास नहीं है। वहां पर भी आपके साथ प्रैंक हो सकता है GST Officer की तरफ से। अच्छा, कई बार आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा, जब आप जाते हो, आ, कुछ भी परचेज करने तो आप पैसा देते हो और जब आप बिल मांगते हो तो सामने से वो क्या कहता है, जो भी दुकानदार है कहता है कि देखिए अगर आप इनवॉइस लेंगे तो फिर आपको GST पे करना पड़ेगा। तो हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है भैया रहने दो, आप हमें नॉर्मल बिल दे दो, टैक्स इनवॉइस मत दो। वहां पर भी अगर आप ऐसा करते हो तो भैया रुक जाओ, because जो ग्राहक बन के आया है वो आपसे यही कहेगा कि मुझे इनवॉइस नहीं चाहिए, आप बस पैसा ले लो। और जब आप ऐसा करने के लिए सहमत हो जाओगे, एग्री कर जाओगे, वो पता चलेगा ग्राहक नहीं है, ऑफिसर है, वो देखिए कैमरा, हाथ हिलाइए, अब आपको हमारे साथ चलना पड़ेगा। तो नॉर्मल प्रैंक वीडियोस में तो बड़ा मज़ा आता है, लेकिन जब आपके साथ प्रैंक होगा, वो भी इतने बड़े लेवल का, तो प्रॉब्लम हो सकती है। तीसरा, ऐसा बहुत होता है और ज़्यादा कहाँ होता है, इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर, जो टाइल्स, ग्रेनाइट्स, मेडिकल शॉप पर एस्टिमेशन का बिल बहुत मिलता है। ये आपने भी एक्सपीरियंस किया होगा, जब आप जाते हो मेडिकल स्टोर पर या इलेक्ट्रॉनिक आइटम पे, तो जो भी आपने चीज़ें खरीदी हैं, एक एस्टिमेशन में उसने क्या करता है, ये चीज़ चीज़ें, उसका ये रहा टोटल और हो गया काम। तो ये जो एस्टिमेशन स्लिप पे सेल हो रही है ना, अगर ये आप करते हो तो सावधान हो जाओ, क्योंकि वहाँ पर भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है, आपके ऊपर टेस्ट परचेज हो सकती है। उसके अलावा जो सर्विस इंडस्ट्री है, सर्विस इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा चांस होता है कि आप टैक्स की चोरी कर सकते हो, तो वहाँ पर भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो ये तो हो गए हैं जो मेन केसेस हैं। इसके अलावा भी केसेस हैं जहाँ पर आप आईटीसी की चोरी कर रहे हैं, सेल को छुपा रहे हैं, या जितनी सेल हो रही है उसे कम करके दिखा रहे हैं, या आपको जो है कंपोजिशन स्कीम में नहीं होना चाहिए, आपका जो टर्नओवर है वो 1.5 सीआर से ऊपर है, फिर भी आपने नीचे दिखा रखा है। ये बहुत सी चीज़ें हैं, केसेस हैं। अगर डिपार्टमेंट को ऐसा लगता लगेगा कि हाँ आप इन चीज़ों में इन्वॉल्व हैं, तो वो GST ऑफिसर्स कस्टमर बन के आपके पास आ सकता है। तो अब ये शुरू होने वाला है, तो आप लोग बहुत ध्यान से सेल करिए। इस अगर आप गिल्टी, अगर आपने कोई गलत काम करते हुए पकड़े गए, तो उसी समय आपके ऊपर प्रोसीडिंग स्टार्ट हो जाएगी, नोटिस भेजा जाएगा, पेनाल्टी लगेगी, इंटरेस्ट लगेगा, और अगर बहुत बड़ा कोई फ्रॉड सामने आ गया तो जेल भी हो सकती है। तो बस बच के रहिए, बिकॉज अब ये जो प्रैंक है, जो GST Officer कस्टमर बन के आएंगे, ये शुरू होने वाला है और बहुत स्टेट में शुरू हो चुका है, तमिलनाडु वगैरह में, तो कर्नाटक वगैरह में। तो अब आपके पास भी अगर आप कुछ ऐसी चीज़ें कर रहे हैं तो सावधान हो जाइए, और ऐसे ही मज़ेदार videos के लिए, इंटरेस्टिंग videos के लिए CA Mitra24 को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।